इस वीडियो में हम लोग अन्त्यानुप्रास अलंकार के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। बहुत ही सरल है, यदि हम लोग अच्छे से थोड़ा सा ध्यान लगा के पढ़ें तो कोई भी विषय ऐसा नहीं है जो बहुत कठिन हो। अच्छा कोई मार्गदर्शक, कोई गुरु मिल जाए तो सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं। चलिए हम लोग अन्त्यानुप्रास के बारे में सीखते हैं, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं कि जब मैंने आपको अनुप्रास अलंकार बताया था तो वहाँ पे हम लोगों ने चर्चा की थी कि जो अनुप्रास अलंकार है वो शब्दों या वर्णों की आवृत्ति के आधार पर पांच प्रकार का है। जो अनुप्रास अलंकार है वो शब्दों या ये कहा जाए कि ध्वनियों की आवृत्ति के आधार पर पांच प्रकार के होते हैं। उनमें से पहला मैंने आपको बताया था छेका अनुप्रास, दूसरा मैंने बताया था वृत्त्यानुप्रास, तीसरा मैंने आपको बताया था श्रुत्यानुप्रास, चौथा मैंने आपको बताया था लटानुप्रास। आज हम लोग उसका अंतिम और पांचवा भाग देख रहे हैं, अन्त्यानुप्रास। तो चलिए देखते हैं, बहुत ही सरल है। मैं सबसे पहले परिभाषा पढ़ता हूँ, फिर उदाहरण के माध्यम से आपको परिभाषा समझाने का प्रयास करूँगा। यदि आप थोड़ा भी ध्यान देंगे तो समझ जाएंगे। चलिए परिभाषा पढ़िए मेरे साथ। जब छंद या काव्य के शब्दांत में समान वर्णों वर्ण की आवृत्ति हो तो वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है। एक बार फिर से परिभाषा पढ़ लीजिए। जब छंद या काव्य के शब्दांत में समान वर्ण की आवृत्ति होती हो तो वहाँ पर अन्त्यानुप्रास अलंकार होता है। ये उदाहरण कह रहा है, जैसे देखिए शब्दांत, देखिए इतना ध्यान दीजिए, शब्दांत में समान वर्ण, देखिए ध्यान से देखिए, शब्दांत में समान वर्ण और आवृत्ति का मतलब होता है आना। तो देखिए उदाहरण पर ध्यान दीजिए, आग नाग, तो लास्ट में ग है, यहाँ भी ग है ना, इसी को कहते हैं समान वर्ण की आवृत्ति। दूसरे में देखिए त त, लास्ट में त त दोनों में आया है, समान वर्ण आए हैं। तो जब किस परिभाषा यही कह रही है कि जब किसी छंद में या किसी काव्य के अंत में समान वर्ण आ जाए, आवृत्ति मतलब आ जाए, तो वहाँ पर अन्त्यानुप्रास अलंकार होता है। जैसे लगा दी किसने आ आकर आग, कहाँ था तू संशय के नाग, तो ग ग समान वर्ण है, ठीक है, ग और ग समान वर्ण है। यहाँ देखिए कहत नटत रीझत खिझत, यहाँ पे गलत टाइपिंग हो गई है। कहत नटत खीझत मिलत खिलत लजियात, भरे भवन में करत हैं नैनन हुई सो बात। तो यहाँ पर त देखिए आया है और यहाँ भी त आया है, इसलिए इसमें कौन सा अलंकार है, अन्त्यानुप्रास अलंकार है। तो मेरे ख्याल से बात आपको समझ में आ गई होगी। कल हम लोग अगले अलंकार पर चलेंगे, मेरे साथ यूं ही बने रहिए।